तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ सैमसंग के मोबाइल में एक ऑप्शन होता है, ये फीचर होता है Samsung pass करके, जो कि आपको पता होगा सेटिंग के अंदर, बायोमेट्रिक सिक्योरिटी सेटिंग के अंदर आपको मिलता है Samsung pass करके, जो कि बहुत अच्छा सिक्योरिटी का फीचर होता है। ये नॉक सिक्योरिटी के साथ आपको मिलता है Samsung pass. तो अगर आपको नहीं पता नॉक सिक्योरिटी क्या है, उसके लिए एक मैंने वीडियो बना रखी है जिसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा, चाहे तो आप देख सकते हैं। दोस्तों आगे आपको बताने वाला हूँ मैं Samsung pass में एक नया अपडेट आया है। अपडेट में कुछ नए फीचर्स को ऐड किया गया है और कुछ लेआउट को चेंज किया गया है Samsung pass के। तो आगे दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप उस अपडेट को कर पाएंगे और आपको क्या लेटेस्ट चेंजेस मिलने वाले हैं और क्या नए फीचर्स मिलने वाले हैं, तो उसके बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech में।
तो दोस्तों कैसे हैं आप, आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech में। तो दोस्तों इस चैनल पे आपको मिलेंगी ऑल टेक्निकल रिलेटेड वीडियोस और, और भी बहुत कुछ। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको जल्दी मिलते रहे। तो thank you.
तो दोस्तों Samsung pass को अपडेट करने के लिए आपको सबसे पहले जाना है अपने गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में आपको जाने के बाद यहाँ पर लिखना है आपको Samsung pass. आप चाहें तो यहाँ लिख भी सकते हैं और चाहें तो यहाँ पर आप जाएंगे थ्री डॉट्स में, आपका सामने यहाँ जाना है आपको my page पे। My page पे आपको यहाँ अपडेट पे जाएंगे तो आपको यहाँ भी मिल जाएगा Samsung pass. अब मुझे यहाँ इसलिए नहीं दिखेगा क्योंकि मैं अपडेट कर चुका हूँ। तो अगर आपको यहाँ पर नहीं दिखता है तो आपको यहाँ पर सर्च मारना है, यहाँ सर्च में जाना है, आपको यहाँ लिख लेना है Samsung pass. अब जैसे ही यहाँ Samsung pass लिखेंगे तो आपको यहाँ दिख जाएगा, वो अपडेट में आपको दिख जाएगा। ये नीचे आ गया, अदर सिमिलर ऐप में आपको दिख रहा होगा। यहाँ जाने के बाद आपको कर लेना है इसको अपडेट। ये देख रहे होंगे लेटेस्ट अपडेट आया है जो कि मैंने अपडेट कर लिया है। अपडेट करने के बाद आप उसको अपडेट करने के बाद आपको जाना है यहाँ मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है यहाँ बायोमेट्रिक सिक्योरिटी में। यहाँ जाने के बाद आपको यहाँ पर आना है नीचे की तरफ Samsung pass. अगर आपने अभी तक Samsung pass यूज़ नहीं करा है तो ये आपसे रजिस्टर करने को बोलेगा। यहाँ रजिस्टर करने के लिए आपको सैमसंग अकाउंट होना बहुत ज़रूरी है। सैमसंग अकाउंट के थ्रू ही यहाँ पर रजिस्टर कर पाएंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं मेरा ऑलरेडी अकाउंट बना हुआ है तो मुझे फिंगरप्रिंट मांग रहा है लॉगिन करने के लिए। जैसे ही मैं फिंगरप्रिंट डालूंगा यहाँ पर मेरा लॉगिन हो जाएगा। आप देखेंगे ये लॉगिन हो चुका है। अगर आपने Samsung pass पहले चलाया तो आपको पत-, लग गया होगा पता कि पूरा एटमोसफेयर पूरा चेंज हो चुका है या इसका पूरा लेआउट पूरा चेंज हो चुका है। यहाँ पर आप देखेंगे सबसे ऊपर आपको दिख रहा है आईडी एंड पासवर्ड। यहाँ पर लिखा है use biometric and quick secure access to apps and services. आपको दिख रहा होगा यहाँ पर थोड़ा सा ब्लर है, आप इसको देखेंगे तो आपको यहाँ क्लियर हो जाएगा। आप देखिएगा क्लियर आपको दिख रहा होगा। ये देखिए लिखा हुआ है Sam use biometric quick and secure access app and service. आपको यहाँ दिख रहा है मैंने 9 ऐप्स के पासवर्ड यहाँ पर सेव करे हुए हैं, 2 वेबसाइट्स के सेव कर रखे हैं। और चाहूँ तो कोई मैनुअली कोई वेबसाइट के या किसी चीज़ के मेरे को सेव करना है तो यहाँ पर मैं जाऊँगा मैनुअली में और यहाँ पर उसके ऊपर डिटेल डालूंगा और उसको यहाँ पर सेव कर सकता हूँ।
उसके नीचे आपको देखेंगे नया एटमॉस्फेयर। पहले क्या होता था, पहले आपको डायरेक्ट ही यहाँ पर पूरे ऐप के पूरे आपके जो भी अकाउंट सेव है वहाँ दिखते थे, बट अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल गया है। आप यहाँ पर अलग से आपको हाईलाइट करके बता रहे हैं ऐप्स, वेबसाइट एंड में। उसके नीचे आएंगे, आपको नीचे ऑप्शन दिया है प्राइवेट इन्फो का। यहाँ पर आप चाहें तो अपनी कोई प्राइवेट इन्फो को सेव कर सकते हैं जिसको इन फ्यूचर या डिजिटल इसको आप यूज़ कर पाएंगे। लाइक सबसे पहले आपको दिया है यहाँ कार्ड का ऑप्शन। यहाँ कार्ड अगर आप सेव कर लेंगे तो आप कार्ड को आगे जाके कहीं आपको यूज़ करना हो तो ईजिली यूज़ कर सकते हैं। इसको मैंने यूज़ नहीं करा है तो मैं इसका बताऊंगा नहीं कैसे यूज़ करते हैं। उसके बाद आपको जाना है एड्रेस में। यहाँ अगर आप अपना एड्रेस पे डाल लेंगे तो आपको कहीं भी फॉर्म फिलअप करते हैं या कहीं भी एड्रेस डाल लेंगे आपको रहेगा तो आप ईजिली यहाँ से एड्रेस अपना सिर्फ अपनी फिंगरप्रिंट अटैच करेंगे और आपका पूरा एड्रेस वहाँ पर फिल हो जाएगा। तो ये इसलिए रहता है। उसके बाद आपको यहाँ सबसे अच्छा ऑप्शन जो मिल रहा है मुझे नए अपडेट में जो मुझे लगा है वो है नोट्स का। यहाँ पर आपको कोई इंपॉर्टेंट नोट्स या इंपॉर्टेंट अपनी कुछ ऐसी जानकारी लिखनी है कि वो व्हाट्सअप पे नहीं डाल सकते या कहीं मैसेज पे नहीं लिख सकते, कोई भी उसको पढ़ लेगा, तो आप यहाँ पर आके उसको सिक्योर से डाल सकते हैं। यहाँ पर आपके अलावा कोई भी इसको एक्सेस नहीं कर पाएगा जब तक आप अपनी फिंगरप्रिंट ऑथेंटिकेशन नहीं देंगे, जब तक कोई भी इसको रीड नहीं कर पाएगा। जो सबसे अच्छा फीचर लगा मुझे ये वाला। यहाँ पर आप देखेंगे मैंने ऐसे एक नॉर्मल सा एक बनाया था। यहाँ पर ऊपर आपको टाइटल दे देना है और नीचे आपने जो भी उसका डालना है नोट्स वो डाल देना है। आप चाहें तो इसको एडिट भी कर सकते हैं और चाहें तो डिलीट भी कर सकते हैं। और अगर आपको नोट्स डालना है तो आपको यहाँ पर आके यहाँ प्लस पर डालेंगे तो आपको नोट्स और डाल सकते हैं, जो कि सबसे अच्छा फीचर मुझे यही लगा इसके अंदर कि बहुत काम का फीचर है। तो दोस्तों और ख़ास बात यह, अगर आपने इसको अभी तक यूज़ नहीं करा है तो मैं आपको यूज़ बता देता हूँ उसको यूज़ कैसे करते हैं। तो यूज़ करने के लिए हम चलते हैं फेसबुक पे। तो यहाँ पर मैं जाता हूँ फेसबुक पेज पे। तो आप देखेंगे ये मेरा फेसबुक का लॉगिन पेज है। यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट में मेरा अकाउंट आपको दिख रहा होगा यहाँ पर। तो आप यहाँ देखेंगे बाय डिफ़ॉल्ट मेरा अकाउंट यहाँ पर दिखा रहा है और ऊपर आप देखेंगे तो वहाँ पर लिखा हुआ है Samsung pass आपको दिख रहा होगा, वहाँ पर लिखा हुआ आ रहा होगा Samsung pass, जो कि यहाँ पर थोड़ा सा ब्लर आ रहा है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ क्लियर करके। आप देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है Samsung pass, थोड़ा सा ब्लर है, मैं इसको सही कर दूँ आपको दिखा दिख जाएगा। तो आप देखेंगे अब आपको दिख रहा है Samsung pass, मतलब Samsung pass में मेरा अकाउंट सेव है Sunny अरोड़ा का। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा तो अब मुझसे यहाँ पर आप देख रहे हैं Samsung pass use finger to identify. जैसे ही मैं यहाँ वेरीफाई क्लिक करूंगा तो मेरा पासवर्ड ऑटोमेटिक फिल हो गया। आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक फिल हो गया है और सिंपल मैं लॉगिन पे क्लिक करूंगा तो लॉगिन हो जाएगा। तो अब ये आपको ऐड कैसे करते हैं यहाँ पर, तो मैं उसको वो भी बता देता हूँ। उसके लिए वापस जाता हूँ सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद मैं वापस चले जाता हूँ यहाँ पर बायोमेट्रिक सिक्योरिटी में। यहाँ जाने के बाद मेरे को वापस वहीं जाना है Samsung pass में। Samsung pass में जाने के बाद मुझे मैं पहले फेसबुक का जो मेरा ऐड है पासवर्ड मैं उसको वहाँ से डिलीट कर देता हूँ और आपको दोबारा ऐड करके बताऊंगा कैसे ऐड करते हैं। तो यहाँ पर आ गया मैं ऐप्स में। ऐप्स में जाने के बाद आ गया Samsung pass में। अब मैं यहाँ से इसको कर देता हूँ डिलीट। अब यहाँ से मैंने उसको डिलीट कर दिया। डिलीट करने के बाद दोस्तों मैं वापस जाऊँगा वहीं पर फेसबुक में। आप देखेंगे तो यहाँ पर अब मैंने फेसबुक को ओपन कर लिया। यहाँ पर मैं अपनी डिटेल डाल देता हूँ। तो डिटेल डालने के बाद वो वहाँ पर ऑटोमेटिक सेव हो जाएगा। कैसे सेव होगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। मैं यहाँ पर अपनी डिटेल डाल देता हूँ।
तो दोस्तों देख सकते हैं मैंने यहाँ पर आईडी अपना पासवर्ड डाल लिया है। अब जैसे ही मैं लॉगिन पे क्लिक करूँगा तो नीचे आप देख रहे हैं save email address and password to autofill with Samsung pass. तो मैं यहाँ सेव कर दूंगा तो बाय डिफ़ॉल्ट ही वहाँ पर ऑटोमेटिक आप देखेंगे यहाँ पर सैमसंग के ये सॉरी सेटिंग में बायोमेट्रिक एंड यहाँ पर जाऊँगा तो वो अकाउंट ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा Samsung pass में और उसका पासवर्ड ऑटोमेटिक यहाँ पर सेव हो जाएगा। जैसे ही मैंने वहाँ पर क्लिक कर दिया, यहाँ ऑथेंटिकेशन दूंगा और उसके बाद उसका पासवर्ड वहाँ पर आप सेव हो जाएगा। तो यहाँ पर आप जितनी भी ऐप को यूज़ करेंगे आपको सिंपली वहाँ पर क्लिक करना है और उसका पासवर्ड ऑटोमेटिक आपके पास यहाँ पर सेव हो जाएगा। आप चाहें तो वेबसाइट पर भी कर सकते हैं, कोई सी भी वेबसाइट पर आप जाएंगे तो गूगल क्रोम पर या कहीं भी आप इसको यूज़ कर पाएंगे। और इसमें अगर जो भी आपका डेटा रहेगा आप कहीं भी इसको एक्सेस कर सकते हैं Samsung pass सैमसंग के अकाउंट के थ्रू। तो ये वैसा काम करता है। और चाहते हैं कि आपको ये होम स्क्रीन पे मिल जाए तो आपको यहाँ जाना है सेटिंग पे। सेटिंग में जाने का एड टू होम स्क्रीन पे क्लिक कर देंगे तो ये आपको बाहर भी होम स्क्रीन पे भी मिल जाएगी, जिस पर आप इजीली नोट्स बना सकें या नोट्स को रख सकें। आपको दिख रहा होगा यहाँ पर ये दिख रहा है, तो ये ऐसे वर्क करता है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई तो please like share and comment ज़रूर करें। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो thank you दोस्तों।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो please like share and comment जरूर करें। और अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना मिला, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।